हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो कि मैं आपको बीएस ब्लूम के रिलेटेड आपको टैक्सोनॉमी पढ़वा चुका था, उससे रिलेटेड आपके एग्जाम में किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन जो बीएस ब्लूम से रिलेटेड है, बोल रखा है कि बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से कहाँ परिभाषित किया जा सकता है? खेल के मैदान में, विद्यालय एवं कक्षा में, ऑडिटोरियम में या गृह में। तो यानी कि आपका बोल सकते हो होम में या घर पर। ओके, तो सही आंसर आपको देखने से पता लग जाता है कि बच्चे का संज्ञानात्मक विकास यानी कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट जो सबसे अच्छे अच्छी तरह से प्रभावित कर सकते हो या परिभाषित कर सकते हो, वो कर सकते हो आपके विद्यालय एवं कक्षा दोनों में, क्योंकि दोनों ही आपके कैसे होते हैं, आपके इंडोर आउटडोर दोनों गेम्स खिलाए जाते हैं और आपके किस प्रकार का संज्ञानात्मक विकास यानी कि आपके माइंड का किस प्रकार डेवलपमेंट किया जाता है खेल के द्वारा, प्लेग्राउंड में या आपके कक्षाओं में इंपॉर्टेंट टर्म्स पढ़ाकर या सिखाकर। ओके, तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड क्या बोल रखा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का क्षेत्र है? तो कौन सा इसमें से आपका सीखने का क्षेत्र है? अनुभाविक, भावनात्मक, आध्यात्मिक या व्यवहारिक। तो मैं आपको मैं चारों ऑप्शन नहीं पढ़ूंगा, डायरेक्ट आपसे आपका आंसर बता दूंगा। ओके, तो आपको देखो यहाँ पर क्या बोल रखा है, निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का क्षेत्र है। तो मैंने आपको बताया भी था, तीन क्षेत्र इंपॉर्टेंट बताए थे, कौन कौन से बताए थे, इसमें से कौन सा है? तो आपका ऑप्शन नंबर सेकंड है भावनात्मक यानी कि इफेक्टिव जो होता है वो आपका एक सीखने का क्षेत्र है। आपने थियोरेटिकल पोर्शन पढ़ा होगा तो इसके बारे में आपको पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड क्या बोल रखा है, व्यवहार का करना पक्ष डैश में आता है। तो व्यवहार का करना पक्ष मैंने आपको किसमें बताया था कि सारी चीजें आप करके देखते हो तो काइनेस्टिकल में बताया था मैंने आपको। ओके, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सीखने का सही होगा। सीखने के गतिक यानी काइनेटिक आपके जो क्षेत्र होते हैं उसके अंदर यह आपका आता है, जिसको आप कहते हो कॉग्निटिव डोमेन ऑफ लर्निंग। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ क्या बोल रखा है फोर्थ में कि चिंतन अनिवार्य रूप से है। तो चिंतन अनिवार्य रूप से क्या है आपका? तो जो भी आप थिंकिंग करते हो, सोचते हो, विचारते हो, वो सारे के सारे आपके आते हैं संज्ञानात्मक विचार के अंदर, यानी कि आपके जो माइंड से आता है, चिंतन से आता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर होगा आपका, संज्ञानात्मक गतिविधि के द्वारा ही आपका चिंतन अनिवार्य आपका कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ क्या बोल रखा है फिफ्थ में कि संसाधन प्रकरण एवं या पर पाठ योजना बनाते समय आपका पहला सोपान क्या होगा। तो संसाधन प्रकरण पर पाठ योजना बना रहे हो यानी कि लेसन प्लान बना रहे हो आप, तो उसमें आपका रिसोर्सेज में फर्स्ट स्टेप क्या होगा आपका। तो जब भी मैंने आपको बताया था जो भी आप स्टेप्स करते हो तो सबसे पहले आपका क्या होता है, सारी चीज़ों का उद्देश्य निर्धारण करना होता है आपको, यानी कि ऑब्जेक्टिव्स आपको पता करने होते हैं। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर होगा आपका कि पहले आप उद्देश्यों का निर्धारण करोगे और फिर बाद में नेक्स्ट कार्य करोगे। तो पहला स्टेप क्या था आपका, फ्रेम ऑब्जेक्टिव्स। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही आंसर था।
नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स्थ क्या बोल रखा है आपका, क्या बोल रखा है कि एक विद्यार्थी निम्नलिखित तीन गुण ए बी सी प्रदर्शित करता है, तो व्यक्तित्व के तीन क्षेत्र के अनुसार, तो तीन क्षेत्र के अनुसार कौन से हैं वो बताना होगा आपको, ए बी और सी। पहले में क्या है कि पानी का उपयोग करते हुए उसे बर्बाद नहीं करता, दूसरा पानी का रासायनिक सूत्र सही बताता है, और तीसरा पानी के नमूने का आयतन सही मापता है। तो देखो देखने से पता लगता है कि पहले में वो पानी को बर्बाद नहीं कर रहा है, मतलब भावना से जुड़ी हुई है, तभी तो वो चीज़ों को आप ऐसा कर रहा होगा, इफेक्टिव होगा कि यानी कि जो भी चीज़ आप करते हो, सोचते हो, समझते हो, ऐसी चीज़ें जो बर्बाद ना हो या किसी का नुकसान ना हो, तो किस चीज़ में आ रही है आपकी, वो भावनात्मक आ रही है। तो पहला पक्ष ए भावनात्मक है, ऐसा ऑप्शन बस पहला ही आपका कि ए भावनात्मक है, बी रासायनिक सूत्र सही बताता है, मतलब सोच के बताएगा ना, संज्ञानात्मक करेगा दिमाग से, तो बी का संज्ञानात्मक, और लास्ट में पानी के नमूनों को क्या कर रहा हो, आयतन का सही मापता है, यानी कि करके देख रहा है, यानी कि मनोगतिक कर सकते हो, मनोशारीरिक कह सकते हो, काइनेस्टिकल कह सकते हो, तो उसके अंदर आता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन्थ क्या बोल रखा है आपका सेवन्थ में कि बच्चों में नैतिक मूल्यों को विकसित करने का सार्वधिक उचित तरीका है। तो नैतिक मूल्य का विकास करना है आपके अंदर, और नैतिक मूल्य का विकास करने के लिए मैंने आपको क्या बताया था, उसमें आपके भावनात्मक पक्ष जोड़ दिए जाते हैं, जब जाकर बच्चे का अच्छे तरीके से आप विकास कर सकते हो। मतलब ऑप्शन नंबर सेकंड, विद्यार्थियों के सामने एक परिस्थिति रखना और उस पर निर्णय लेने के लिए कहना, ऐसी परिस्थिति आपको रखनी पड़ेगी जो नैतिक मूल्यों से हो, आपके नैतिक निर्माण के लिए हो। फॉर एग्जाम्पल देखा भी होगा आपने कि आप पहले जो जमाने में किस प्रकार से जीते थे और आजकल किस प्रकार से जीते हैं, अपने बड़ों का किस प्रकार आदर करना चाहिए, ऐसी परिस्थिति आपके सामने लाना चाहिए बच्चों को और उस पर निर्णय लेने के लिए कहा जाना चाहिए। तो बच्चे का नैतिक मूल्य का विकास में आप सही तरीके से प्रभावित कर रहे हो या बच्चे के लिए वो उत्तेजित आप कर रहे हो उसको। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन एट्थ क्या बोल रखा है एट्थ में कि निम्नलिखित में से कौन सा पद गत्यात्मक उद्देश्य का अंतर्गत आता है। तो कौन सा आपका ऐसा उद्देश्य है जो गत्यात्मक उद्देश्य के अंतर्गत आता है? तो मैंने गत्यात्मक मैंने आपको बताया था वो सारे कार्य होते हैं जो कि करके सिखाते हैं, और उसमें आपको मैंने क्या बताया था, वो नियंत्रण बताया था, यानी कि कंट्रोल बताया था ना, कंट्रोल कोऑर्डिनेशन, पूरे छह स्टेप्स बताए थे। नहीं बत-, देखा होगा आपने थ्योरेटिकल पोर्शन तो एक बार जरूर देख लीजिएगा जाके, आपको पता चल जाएगा ये स्टेप। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्थ क्या बोल रखा है नाइन्थ में, बोल रखा है प्रदत्त शैक्षिक उद्देश्य या प्रय उद्देश्य का वर्गीकरण किसके द्वारा किया गया है। इंग्लिश में आप टैक्सोनॉमी ऑफ एजुकेशन एम्स या ऑब्जेक्टिव बोल सकते हो। तो देखने से नाम पता लगता है कि बी एस ब्लूम के द्वारा किया गया था ये। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन टेंथ, व्यवहार का संज्ञानात्मक पहलू निम्न में संबंधित होता है। तो निम्न में से कौन सा संज्ञानात्मक आपका स्वज्ञानात्मक, स्वज्ञानात्मक आपका किस में आता है, यानी कि आपकी भावना से आपकी इमोशन की बात करी जा रही है, और इमोशन और भावना कहाँ आती है आपके भावनात्मक पक्ष में, यानी कि इफेक्टिव डोमेन में आता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही होगा, सीखने के भावनात्मक पक्ष से।
नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवेंथ, क्या बोल रखा है इलेवेंथ में? एक विद्यार्थी अपने समकक्ष व्यक्तियों के समूह के प्रति आक्रामक व्यवहार करता है और विद्यालय में मानदंडों को नहीं मानता है। इस विद्यार्थी को डैश में सहायता की आवश्यकता है। मतलब वो अपने विद्यार्थी के समूह प्रति क्या करता है, वो लड़ाई झगड़ा करता है और उसके अपने विद्यालय को जो नियम रेगुलेशन होते हैं वो नहीं मानता है। तो किस प्रकार की उसकी आवश्यकता चाहिए होगी? तो ऐसा व्यक्ति जो भी करता है तो वो भावनात्मक पक्ष से उसके सही नहीं है, तो उसको भावनात्मक क्षेत्र में उसकी हेल्प करनी होगी कि उसको समझाना होगा, बताना होगा कि ऐसा करने से क्या होगा क्या नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। आप नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्थ, क्या बोल रखा है ट्वेल्थ में कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन पढ़ने का उद्देश्य नहीं है या पढ़ाने का उद्देश्य नहीं है। तो कौन सा है आपका ऐसा कथन है जो प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने का उद्देश्य नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर थर्ड होगा कि बच्चों पर आकलन के शब्द वाली एवं परिभाषाओं का बोझ डालना। मैंने आपको बताया था कि प्राथमिक स्तर पर सभी चीज़ें समझानी होती है बच्चों को, वो आपकी रचनात्मक रूप से समझानी होती है, आपके सृजनात्मक रूप से समझानी होती है। ये नहीं कि उनको किसी चीज़ को याद करवाना, रटवाना परिभाषाओं को या उस पर ऐसे प्रकार का बोझ डालना, ऐसे प्रकार के प्राथमिक स्तर पर नहीं किया जाता। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन, क्या बोल रखा है कि निम्नलिखित में से किसमें प्राथमिक विद्यालय में पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने का उद्देश्य निरूपित है? तो इनमें से कौन सा है जिसमें आपके प्राथमिक स्तर में आपके पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने का जो उद्देश्य है वो सबसे महत्वपूर्ण है? तो ऑप्शन नंबर फोर्थ देखो इसका कि विद्यालय में बच्चों के अनुभव को बाहरी दुनिया से जोड़ना। बिल्कुल सही बात है, जो भी बच्चों को पढ़ाया जाता है, समझाया जाता है, वो क्या होना चाहिए, वो ऐसा होना चाहिए जो बच्चों का अंदर का जो चीज़ें हैं वो बाहरी दुनिया से उसमें जोड़ा जाए, समझाया जाए सारी चीज़ें। ओके, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन, क्या बोल रखा है, शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए। तो शिक्षा का मेन ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए? तो सही आंसर जो होगा इसका ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा कि व्यवहारिक जीवन के लिए व्यक्ति, विद्यार्थियों या व्यक्तियों को तैयार करना। मतलब जो उसके आने वाले जीवन है, आने वाले उसके जो कौशल है, उसमें किस प्रकार से वो सर्वाइव कर सके, किस प्रकार से अपने दैनिक जीवन को कार्य कर सके, किस प्रकार के साथ समाज के साथ समायोजित करके अपने कार्य को कर सके, उसके लिए हमें बच्चों को तैयार करना होता है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन, क्या बोल रखा है, निम्नलिखित में से कौन सी संज्ञानात्मक क्रिया दी गई सूचना का विश्लेषण के लिए प्रयोग में लाई जाती है? तो सही आंसर देखो, विश्लेषण का आंसर मैंने आपको क्या बताया था, संश्लेषण का मतलब बताया था इकट्ठा करना, और विश्लेषण का मतलब बताया था अंतर करना या विभाजित करना। तो विश्लेषण में क्या आएगा आपका, ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर आएगा अंतर करना। थियोरेटिकल पोर्शन देखना, सारी चीजें आपको समझ में आ जाएगी, मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है वीडियो का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन, क्या बोल रखा है, ब्लूम की टैक्सोनॉमी डैश की पदानुक्रमिक व्यवस्था है या आपकी क्रिया है, कुछ भी बोल सकता है, कुछ भी लिख सकता है। तो ब्लूम की जो टैक्सोनॉमी है वो किसकी पदोन्नति में आप, आपकी आवश्यकता है, तो ये आपका कॉग्निटिव ऑब्जेक्टिव्स होते हैं ना जो, उसके ऊपर डिपेंड करता है, यानी कि संज्ञानात्मक उद्देश्यों के ऊपर सारी चीज़ें इसकी ब्लूम की टैक्सोनॉमी है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर है, क्योंकि बार बार मैंने आपको बताया था इसको अलग अलग नामों से भी जाना जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। ब्लूम की टैक्सोनॉमी किसके ऊपर डिपेंड है ज़्यादातर, संज्ञानात्मक उद्देश्य के ऊपर। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन 17 क्या बोल रखा है, ब्लूम के वर्गीकरण के आधार पर उद्देश्य आधारित प्रश्नों के निर्माण में कौन सा विकल्प असक्त है? तो कौन सा आपका ऐसा है जो ब्लूम के वर्गीकरण के आधार पर उद्देश्य के आधारित प्रश्नों का निर्माण करने में आपका वो असक्त हो जाता है या आपका क्वेश्चंस के रिलेटेड है? तो सही क्या होगा, आत्मा, आत्मा अनुभूति। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर है, क्योंकि इसी से रिलेटेड जो भी आप करते हो वो वर्गीकरण कर रहे हो, जैसे इंग्लिश में वर्गीकरण को क्या कहा जाता है, ऑब्जेक्टिव्स कहा जा सकता है या प्रिपरेशन कहा जा सकता है, तो वो क्या कहा जाता है, उसी के अनुसार कहा जाता है जो आपके सेल्फ यानी कि खुद करते हो किसी कार्य को, तभी तो आपको पता चल पाएगा। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, आत्मानुभूति। ओके, तो यही कुछ इंपॉर्टेंट आज आपको इंपॉर्टेंट 17 क्वेश्चंस करवाने थे। थोड़े बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और करवा दूंगा मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, अगर आप बोलोगे तो। ओके, तो नहीं तो मैं आपका जैसे ही एग्जाम आएगा तो एग्जाम के एक महीने पहले ही मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज लेके आऊँगा, जिसमें आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के अलावा कुछ नहीं मिलेगा, जैसे आपका थ्योरेटिकल पोर्शन खत्म हो जाएगा। अभी बस आपका बेस आपका बना रहा हूँ कि किस प्रकार के क्वेश्चंस आपके पेपर में पूछे जा सकते हैं। ओके, तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई तो नीचे जाके वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आपके मन में वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। अगर आपने इस चैनल को अब तक Subscribe नहीं करा तो जल्दी से Subscribe कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।